मैं प्रकाश आपका स्वागत करते हैं आपके अपने currentHeaven के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने science के बेहतरीन क्वेश्चन आंसर सीरीज में। साथियों आज है दोस्तों चौदहवां दिन, यानी कि चौदह टेस्ट आज हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। जो बच्चे पिछले टेस्ट नहीं देखे हैं या फिर नहीं सॉल्व किए हैं, उनसे एक रिक्वेस्ट है हमारी, वो ज़रूर से ज़रूर उसको देख लें भैया। और जो बच्चे रिवीजन भी करना चाहते हैं, science देखिए कहीं से भी आपको टॉपिक्स वाइज अगर पढ़नी है तो आपको टॉपिक वाइज एक तरीके से सीरीज करवा रहे हैं, तो क्या ज़रूरत है आपको कहीं से या फिर ऐसे बुक्स लेने की या फिर बुक्स को आप थ्योरेटिकल पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप ऐसे ही प्रश्न पढ़ें जैसे हम पढ़ा रहे हैं साथियों। इससे बाहर हम आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कहते हैं, चाहे कोई सा भी इंडिया लेवल का एग्जाम दीजिए, चाहे वो रेलवे की हो, क्योंकि सबसे ज़्यादा रेलवे में ही science पूछी जाती है, या फिर SSC का हो, या फिर कोई भी UPTET हो, CTET हो, और एक सुपर टेट में पूछा जाता है बेहतरीन तरीके से science. तो आप अगर इतने एग्जाम्स की UPSI वगैरह की तैयारी करना चाहते हैं दोस्तों, बेहतरीन तरीके से तैयारी करिए इस प्लेटफॉर्म से जुड़कर और अपने साथियों को भी जोड़िए। चलिए आज के हम पहले प्रश्न से स्टार्ट कर लेते हैं। पहला प्रश्न देखिएगा, बेहतरीन प्रश्न है साथी, इसमें हम आप लोग को बेहतरीन तरीके से एक्सप्लेनेशन देंगे, आप लोग लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। यह हमसे प्रॉमिस करिए लास्ट तक बने रहेंगे। जो बच्चे छोड़ के जाते हैं बीच में वो बस इसी तरह भटकते रहते हैं, क्या फ़ायदा है बताइए, कोई फ़ायदा है नहीं ना। आप अपना टाइम वेस्ट ना करें साथियों, आप लोग बेहतरीन तरीके से लास्ट तक बने रहें, हम आपसे यही एक उम्मीद रखते हैं। चलिए आज का पहला प्रश्न है, यदि किसी ऐनक यानी चश्मे की बात कर रहा है, यदि किसी ऐनक के लेंस का पावर दो डायोप्टर है, प्लस दो माइनस दो, यह बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, तो याद रखेंगे प्लस दो डायोप्टर हो तो इसके फोकस की दूरी होगी दोस्तों। आपको पता होना चाहिए दोस्तों, फोकस यानी कि लेंस की क्षमता बराबर क्या होता है, P equal to one upon F होता है। पी क्या है दोस्तों, क्षमता यानी कि डायोप्टर जिसे हम यहाँ पर दिखाए हुए हैं। साथियों एफ जो होता है आपका एफ वो फोकस दूरी होता है। अब याद रखेंगे अगर हमको पी दिया है, एफ की वैल्यू पूछ रहा है, तो एफ इक्वल टू क्या हो जाएगा साथियों, वन अपान पी हो जाएगा। अब पी की वैल्यू दोस्तों कितना है तो बताएंगे दो डायोप्टर है। अब यह मीटर में है कि सेंटीमीटर में है, अब हमको यहाँ पर दिख रहा है दोस्तों सारा का सारा आंसर सेंटीमीटर में, यानी कि सेंटीमीटर में है, तो एक मीटर बराबर कितना सेंटीमीटर होता है, सौ, सौ बटे दो कर देंगे दोस्तों, काट देंगे तो आ जाएगा फिफ्टी, फिफ्टी सेंटीमीटर आपका क्या होगा साथियों, फोकस दूरी हो जाएगा। राइट आंसर लगा लीजिए फिफ्टी। देखिए बेहतरीन तरीके से हम आपको बताएं, अगर आपको नहीं समझ में आया तो एक बार फिर से हम बताते हैं, ध्यान से देखिएगा। दोस्तों हमने क्या किया, P equal to one upon F होता है, यह होता है आपके फोकस क्षमता, सॉरी लेंस की क्षमता और फोकस दूरी में संबंध। हमको यहाँ से निकालना है एफ, तो हमने कर दिया F equal to one upon P. अब पी की वैल्यू यह पूरा का पूरा मीटर में होता है, अब डायोप्टर है दो, अब इसको मीटर में, अब सारी वैल्यू हमको सेंटीमीटर में दिया है तो सेंटीमीटर में ही लाना होगा, तो हमको एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर कर दिए। अब इसको कैंसिल करेंगे तो फिफ्टी आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, एफ बराबर। बेहतरीन प्रश्न है, ऐसे प्रश्न बहुत बार UPTET में भी पूछे गए हैं और अनेकों जगह पूछे जाते हैं, रेलवे वगैरह में तो अक्सर आते हैं।
पानी में हवा का बुलबुला वैसे ही काम करेगा जैसे करता है। भाई साहब अब बच्चे कंफ्यूज होते हैं पहली बात है दर्पण में और लेंस में, इस वजह से हमने यहाँ पर चारों ऑप्शन लिया है, दर्पण का भी लेंस भी। तो आप याद रखिएगा दोस्तों, हम उसमें जो हमारा कल हमने बताया भी था, कल वाला जो सेशन देखे होंगे जो बच्चे उनको तुरंत वो आंसर कर दिए होंगे, ठीक है ना। देखिए जो भी बुलबुले बनते हैं पानी में दोस्तों, या फिर आपको अगर ये क्वेश्चन इस तरह से दे देता है, पहले इसका आंसर बताते हैं, फिर उसके बाद हम एक क्वेश्चन और इसी पे बताएंगे। दोस्तों उत्तल दर्पण ना होके, ना ही उत्तल लेंस होके, ना ही दोस्तों अवतल दर्पण होके, आपका राइट आंसर क्या होगा, अवतल लेंस होगा। इस चीज़ को याद रखेंगे, अवतल लेंस होगा। अब एक तरह से इस प्रश्न या ऐसे प्रश्न को घुमा देगा, आपसे यह पूछ लेगा कि जब पानी की बुलबुला जब नीचे होती है, जैसे पानी भरा हुआ है बाल्टी में, अब जब पानी का बुलबुला जब नीचे से ऊपर आती है पानी में, तो बल निचली तल से ऊपरी तल पे आती है तो उसकी आकृति में क्या प्रभाव पड़ता है। तो बताएंगे, अगर कोई बाल्टी में अगर आप देखेंगे, कभी देखे भी होंगे किसी बाल्टी में या फिर किसी टब में कोई बुलबुला अगर ऊपर से नीचे की तरफ आता है तो उसकी आकृति में बढ़ोतरी होती है, नीचे छोटा होता है, ऊपर आकर ऊपर वाले सरफेस पर बड़ा हो जाता है साथी। तो याद रखेंगे यह भी प्रश्न पूछा गया है भाई। चलिए नेक्स्ट देखिए, जो बच्चे जो प्रशिक्षु परेशान होते हैं, हम उनको परेशानी समझ सकते हैं और इस दौर से सभी बच्चे गुजरते हैं, हम भी गुजरे हैं, हम भी गुजर रहे हैं और बहुत सारे बच्चे हैं जो मानसिक टेंशन लेकर, मानसिक पीड़ा से लेकर पढ़ाई करते हैं। दोस्तों बेहतरीन तरीके से पढ़ाई करिए। देखिए किसी भी चीज़ पर, क्योंकि सरकार अत्याचार पर अत्याचार किए जा रही है। अगर एक वीडियो आपने नहीं देखा हो जो हमने डाला है दोस्तों अभी कुछ कुछ दो तीन घंटे पहले, तो उसमें देख रहे हैं बच्चों को कितना ज़्यादा मारा पीटा जा रहा है। उस वीडियो को आप देखिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि आप ही लोग की मदद से दोस्तों वो वीडियो शेयर होगा और सरकार के प्रति दोस्तों जो भावना है, जो दुर्भावना है, वो हमारे ऊपर बरकरार रहेगा। साथ ही आप लोग अपने हक के लिए लड़ाई कर रहे हैं, हम लोग अपने हक के लिए लड़ाई कर रहे हैं, हमें हक चाहिए अपना, और जब तक हक नहीं मिलेगा तब तक हम लोग इसी तरह भटकते रहेंगे साथी, और तब तक इसी तरह हड़ताल पे रहेंगे, चाहे जितना मारपीट लो, हमको नहीं डरना है किसी से, ठीक है। क्या कर लेंगे, जान से मार देंगे, हिम्मत नहीं है जान से मारने की, है ना। तो चलिए हम उसकी चर्चा कभी कर लेंगे लाइव में आकर, लेकिन आप इतना ध्यान रखिए दोस्तों, उस वीडियो को देखिए और उसको शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग देख सकें उसे और उस वीडियो से अवगत हो सकें। दोस्तों दोस्तों दो मिनट का वीडियो है, आपका टाइम नहीं वेस्ट होगा, बल्कि आप किसी स्टूडेंट के फ़ायदे के लिए उसको शेयर करिए। जल के अंदर वायु का बुलबुला व्यवहार करता है, वही चीज़ है भाई साहब, वही तो हमने बताया। देखिए दो चीज़ें होती हैं, पहला अवतल लेंस, देखिए इसमें लेंस की बात दिया है तो केवल लेंस, देखिए शंक्वाकार लेंस काट दीजिए और यह काट दीजिए। अब आपको पता होना चाहिए कौन सी अभिसारी लेंस होती है, क्या अवतल अभिसारी होती है कि उत्तल अभिसारी होती है, और अपसारी कौन सी होती है। देखिए दोनों हम समझाते हैं। अभिसारी और अपसारी का मतलब होता है दोस्तों, अभिसारी का मतलब होता है कन्वर्जेंट। कन्वर्जेंट का मतलब जब कोई प्रकाश की किरणें एक बिंदु पर आकर सिकुड़ जाती हैं तो उसे कहते हैं दोस्तों अभिसारी लेंस। और जो अभिसारी लेंस होता है वह उत्तल लेंस होता है, और दर्पण में अवतल दर्पण होता है। ध्यान रखेंगे, अवतल दर्पण में भी प्रकाश की किरणें एक जगह आकर केंद्रित हो जाती हैं फोकस पर। उसी प्रकार से उत्तल लेंस में भी प्रकाश की किरणें चारों तरफ से आती हैं और सिकुड़ जाती हैं किसी एक बिंदु पर। सेम उसका उल्टा होता है अवतल लेंस में और उत्तल दर्पण में। याद रखेंगे दोस्तों, यह उत्तल लेंस और अवतल दर्पण के लिए है अभिसारी।
और अपसारी में दोस्तों यानी कि डाइवर्जेंट, फैला देना, किरणों को फैला देना, फैला देना यानी कि अवतल लेंस, अवतल लेंस और उत्तल दर्पण, याद रखेंगे साथी। तो इसमें राइट आंसर हमने अभी हमने पिछले वाले वीडियो में बताया कि बुलबुले किस प्रकार के बने होते हैं, किस लेंस से, दोस्तों बता देंगे किस तरह के लेंस काम करते हैं, वर्क करते हैं, बताएंगे अवतल लेंस। तो अवतल लेंस किस में आया भैया? अपसारी में आएगा, तो अपसारी आपका राइट आंसर होगा साथी, है ना। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। कार चलाते समय अपने पीछे के यातायात को देखने के लिए, यानी कि साइड मिरर की बात कर रहा है, किस प्रकार के दर्पण का प्रयोग करते हैं। देखिए अब यहाँ पर दर्पण दे दिया, अब आपको यहाँ पर कंफ्यूजन के लिए बच्चे लेंस से कंफ्यूजन हो जाते हैं। लेंस से और दर्पण में कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहती। जिस प्रकार से उत्तल लेंस काम करता है उसी प्रकार से सेम अवतल दर्पण वर्क करता है। जिस प्रकार से अवतल लेंस काम करता है उस प्रकार से सेम दोस्तों उत्तल दर्पण काम करता है, यानी कि दोनों में विपरीत कंट्राडिक्शन है। इस चीज़ को याद रखेंगे दोस्तों। तो याद रखेंगे इस प्रश्न का राइट आंसर दोस्तों क्या होगा, जो पीछे आती हुई किसी गाड़ी को यानी कि जो साइड मिरर होता है उसमें किस प्रकार का दर्पण यूज होता है, तो बताएंगे उत्तल दर्पण यूज होता है साथ ही। उत्तल दर्पण, अवतल नहीं। अवतल कहाँ पे होता है तो बताएंगे दोस्तों अवतल, जैसे कि हम लोग देखते होंगे अवतल जो हमारी गाड़ी की जो फोकस वाली लाइट होती है, जो हम हमारे कह लीजिए जो नीचे की तरफ लगी होती है, जो फोकस के लिए होती है, सामने वाली मिरर, तो वह होता है दोस्तों, उसमें होता है अवतल दर्पण, वो फैलाने के लिए होता है। याद रखेंगे साथ ही, जैसे कि अगर बात करें उत्तल दर्पण का और कहाँ यूज होता है तो बता देंगे दोस्तों मेडिकल science में बहुत ज़्यादा इसका यूज है। और बताइए उत्तल दर्पण का कहाँ यूज होता है, तो बताएंगे साथ दोस्तों कि जो उत्तल दर्पण का यूज होता है सबसे ज़्यादा नाई वगैरह बाल काटने में भी यूज करते हैं, है ना, यही तो होता है। चलिए हम आपको बहुत सारे दर्पण के यूज बताते हैं, ध्यान से एक एक करके आप सुनते चलिए। पहले अवतल दर्पण से शुरू करते हैं दोस्तों। अवतल दर्पण का उपयोग अगर पूछा जाता है तो सबसे पहले आप बताएंगे बड़े फोकस दूरी वाले अवतल दर्पण बनाने के लिए हम इसका उपयोग करते हैं, जैसे चेहरे का सीधा दिखना, बड़े प्रतिबिंब दिखाई देना, इस तरह के हम अवतल दर्पण का यूज करते हैं। अगर देखा जाए दोस्तों गाड़ी के हेडलाइट जो होती है, सर्च लाइट जिसे बोलते हैं, अभी एक सर्च लाइट का आगे क्वेश्चन आएगा दोस्तों, हेडलाइट होती है और सर्च लाइट जैसे कि लोग लोहे की खदान हो गया और कोयले के खदान हो गया, वहाँ पे लोग सर्च लाइट अपने सर पे बांध कर जो सर्चिंग करते हैं, जो खदान में कोयले वगैरह की खुदाई करते हैं वो करते हैं। उसी प्रकार से गाड़ी के हेडलाइट में दोस्तों कौन सा होता है यूज, तो बताएंगे अवतल दर्पण होता है। दोस्तों मेडिसिन, देखिए अभी हमने उत्तल दर्पण के लिए बता दिया, उत्तल दर्पण मेडिसिन में नहीं यूज होता है दोस्तों, अवतल दर्पण यूज होता है, याद रखेंगे, क्योंकि हमको बड़े आकार की चीज़ें देखनी होती है ना, याद रखेंगे तो सीधा देखना होता है। आँख, नाक, कान और इस प्रकार के बहुत सारी जगह दोस्तों अवतल दर्पण का यूज होता है, जो कि गले के आ, कुछ प्रॉब्लम्स के में, है ना, आँख में कोई प्रॉब्लम होती है, नाक में, कान में, दांत में, तो इस समय डॉक्टर जो होता है दोस्तों वो आपका इस समय इंटरनल पार्ट में आपका यूज करता है अवतल दर्पण। अब उत्तल दर्पण की बात करते हैं। उत्तल दर्पण में सबसे बड़ा उदाहरण जो है वाहनों से चाल वाहन में चालक सीट के जो बगल में एक तरह से साइड मिरर लगा होता है दोस्तों, उसमें यूज होता है। दूसरा जो सड़कों पे लगा होता है दोस्तों फैलाने वाली परावर्तक लैंप, जैसे देख, देखते हैं ना हेलोजन वगैरह लगा दिए जाते हैं जो फैला देती है किरणों को, दोस्तों वहाँ पर भी हम उत्तल दर्पण ही देखने को मिलता है, आप याद रखेंगे। अवतल दर्पण बहुत सारे जगह यूज होता है, लेकिन उत्तल दर्पण बहुत लिमिटेड जगह यूज होता है। जैसे सोलर कुकर है, सोलर कुकर में भी दोस्तों अवतल दर्पण ही यूज होता है, दोस्तों याद रखेंगे। परावर्तक दूरबीन में भी यही होता है। निकट दृष्टि दोष के निवारण के लिए भी अवतल दर्पण का ही यूज होता है। अवतल दर्पण नहीं, उस समय अवतल लेंस होता है दोस्तों, याद रखेंगे। देखिए यहाँ पर अवतल दर्पण नहीं करेंगे आप, है ना, अवतल लेंस करेंगे, उसमें लेंस भी हमने बताया था कल वाले में। और दूरदृष्टि दोष के लिए दोस्तों उत्तल लेंस की यूज करते हैं। नेक्स्ट, धूप से बचने के लिए छाते में रंग संयोजन निम्न में से कौन सा होना चाहिए? दोस्तों आपको पता होना चाहिए जो काला कलर होता है वह सारे किरणों को अब्जॉर्ब कर लेता है, जो सफ़ेद होता है सारी किरणों को रिफ्लेक्ट कर देता है, इस वजह से वो सफ़ेद दिखता है और काला अब्जॉर्बेशन के कारण वो काला दिखता है। अब आप बताओ छाता किस प्रकार का होना चाहिए? धूपी चा-, धूपी छाता, छतरी जो होती है, जो धूप में लेके हम लोग निकलते हैं, तो उसमें दोस्तों जो आपका ऊपर वाला छाता का भाग होता है, ऊपर वाला कलर होता है, वह सफ़ेद होना चाहिए। क्यों? क्योंकि प्रकाश की लाइट जितनी आएगी सन से वो क्या होगा दोस्तों, वो परावर्तित कर दिया जाएगा, है ना। सन सूरज की जो लाइट आएगी छाता भी गिरेगी वो परावर्तित हो जाएगा, यानी कि ऊपर सफ़ेद होना चाहिए भाई, और नीचे क्या होना चाहिए? काला होना चाहिए। क्यों? क्योंकि वो ठंडक प्रदान करेगा। दोस्तों याद रखेंगे, ऊपर उजला और नीचे काला, यानी कि ऊपर सफ़ेद और नीचे काला, यह राइट आंसर है। नेक्स्ट चलते हैं। समुद्र नीला प्रतीत होता है क्योंकि, भैया ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है और बहुत ही ईजी प्रश्न है, आप इसको कर सकते हैं, हंड्रेड परसेंट करेंगे। देखिए आकाश परावर्तन तथा जल के कणों द्वारा प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण दोस्तों, इसमें प्रकीर्णन जिम्मेदार होता है, धूल कण जिम्मेदार होते हैं, प्रकीर्णन जिम्मेदार होता है, और आपका कह लीजिए परावर्तन भी इसमें जिम्मेदार होता है दोस्तों। इस वजह से ये क्या होता है, समुद्र नीला प्रतीत होता है, आकाश नीला दिखाई देता है। दोनों बातें एक ही पे डिपेंड करेंगे। नेक्स्ट देखिए इसमें साफ साफ यह पूछा रहा है, इतना बड़ा प्रश्न पढ़िए, अगर नहीं पढ़ने का समय देखिए इसमें साफ साफ यह पूछ रहा है, अगर आप कभी अंधेरे से उजाले में जाते हैं या फिर उजाले से अंधेरे में आते हैं तो हमारे आंख पर क्या प्रभाव पड़ता है दोस्तों? तो आंख में दोस्तों यह किस कारण से होता है, या फिर या फिर हमारे आंख की जो लाइट होती है एडजस्टमेंट किस कारण से होती है, आंख के किस पार्ट के कारण होता है। अगर आप कल वाला सेशन देखे होंगे तो उसमें हमने भी बताया था दोस्तों। आंख का अंधेरे में प्रतीत प्रति अंधेरे के प्रति कुछ समय में अनुकूलित होना, याद रखेंगे दोस्तों। इस वजह से आप कभी देखे होंगे कि आप जब उजाले से अंधेरे कमरे में जाते हैं तो आपको कुछ समय तक कोई चीज़ें नहीं दिखाई देती, बिल्कुल अंधेरा दिखाई देता है। लेकिन जैसे ही आप अंधेरे में कुछ समय रह लेते हैं, दो चार मिनट, तो आपको सारी चीज़ें थोड़ी-थोड़ी दिखाई देने लगती हैं। क्यों? क्योंकि आपकी पुतली जो है दोस्तों, पुतली वो एडजस्टमेंट का काम करती है। लाइट एडजस्टमेंट का कार्य कौन करता है आँख में, बताएंगे, पुतली करती है साथ दोस्तों। कार्निया का काम क्या होता है, कार्निया दोस्तों क्या काम करती है बता देंगे दोस्तों। कार्निया जो होती है वो लाइट को इंटर होने देती है हमारी आँख में दोस्तों, याद रखेंगे। दोस्तों आयरिस किस काम के लिए होता है हमारे आंख में? आयरिस जो हमारा सफ़ेद व्हाइट कलर का पूरा होता है दोस्तों, आयरिस, आयरिस क्या काम करने के लिए होता है? आयरिस दोस्तों कलर प्रोवाइड करता है हमारी आंख को, याद रखेंगे दोस्तों। और अगर बात करें रेटिना क्या काम करने के लिए होता है दोस्तों, रेटिना जो होता है दोस्तों हमारे आंख में इमेज बनाता है, सीधा सॉरी उल्टा और वास्तविक इमेज बनाता है साथियों, याद रखेंगे। अगर इसी तरह देखें रॉड सेल होता है, कोन सेल होता है। कोन सेल का काम क्या होता है दोस्तों? कोन सेल जो होते हैं दोस्तों हमारी आंख में कलर पहचानने के लिए होते हैं, और रॉड सेल का काम होता है कोई वस्तु हमें दिखाई दे, है ना, याद रखेंगे साथियों। इतनी बातें हैं, आप इसको ध्यान से कॉन्सेप्ट को समझते चलेंगे। नेक्स्ट, जब एक सीडी, सीडी का मतलब वही जो हम लोग सीडी कैसेट यूज करते थे उसी की बात किया जा रहा है। जब हम एक सीडी सूर्य के प्रकाश में देखी जाती है या फिर उसमें अगर सूर्य के प्रकाश को इंटर किया जाए तो इंद्रधनुष के समान रंग दिखाई पड़ते हैं, इसकी व्याख्या की जा सकती है। दोस्तों क्या इसकी व्याख्या क्या हो सकता है, आप खुद बताओ। यह किस घटना के कारण ऐसा होता है दोस्तों? यह किस घटना के कारण ऐसा होता है जिसमें कि सीढ़ी चमकती हुई या फिर इंद्रधनुष के रंग बन, बनती हुई दिखाई देती है? दोस्तों किस घटना के कारण होता है, आप इसको तुरंत का तुरंत बताइए। देखिए इसको कल हमने पढ़ा था। इसमें एक और प्रश्न आगे आप देखेंगे, इंद्रधनुष का बनना, दोपहर के समय इंद्रधनुष का किस तरह से बनता होता है, किस तरह बनती है, है ना, कहाँ बन, कहाँ प्रतिबिंब उसका दिखाई देता है दोस्तों। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, फोर्टी नाइन, एट का, एट का राइट आंसर दोस्तों आपका हो जाएगा, आप बता देंगे परावर्तन और अपवर्तन की परिघटना के आधार पर यह डिपेंड करता है साथियों। परावर्तन और अपवर्तन की परिघटना के आधार पर यह संयोजन कार्य करता है। नेक्स्ट, अगले प्रश्न पे चलते हैं दोस्तों। परावर्तन का मतलब होता है रिफ्लेक्शन और अपवर्तन का मतलब होता है रिफ्रैक्शन, याद रखेंगे। नेक्स्ट, प्रकाश तरंगों की वायु से कांच में जाने पर चर प्रभावित होते हैं। कौन से ऐसे चर है, मतलब कौन सा ऐसा वेरिएबल है जो प्रभावित होता है? देखिए तीन चीज़ें होती हैं, एक वेवलेंथ, वेवलेंथ का मतलब तरंग दैर्ध्य है साथियों, जिसको लेमडा से दिखाते हैं, आवृत्ति मतलब जिसको एन या फिर एफ से दिखाते हैं, और वेग मतलब जिसको स्मॉल we से दिखाते हैं। ये तीन चीज़ें होती हैं जो हमारे प्रकाश तरंगों में यूज होती हैं। जैसा कि आपको पता है we equal to क्या होता है, V equal to lambda into N होता है, यही तो होता है दोस्तों। या फिर आप कह सकते हैं V equal to lambda upon में टी होता है, यही तो होता है ना प्रकाश तरंगों में या ध्वनि तरंगों में आप यही कह सकते हैं। तरंग जितने प्रकार के, ध्वनि तरंग एक तरंग ही तो है, तो यही होता है। अब आप बताओ, जब प्रकाश तरंगें किसी शीशे पे गिरती हैं तो उसमें क्या होता है, सिर्फ और सिर्फ वेवलेंथ और आवृत्ति दोस्तों प्रभावित होते हैं, याद रखेंगे। एक मिनट, ये क्या बताया गया, क्या पूछा गया है, चर प्रभावित होते हैं, मतलब कौन सा चर प्रभावित होता है आपसे यह पूछा गया है। आवृत्ति नहीं प्रभावित होता है साथियों, आवृत्ति नहीं प्रभावित होता है। फिर क्या प्रभावित होता है, फटाफट आप लोग इसका आंसर दीजिए, क्या प्रभावित हो जाता है दोस्तों। आवृत्ति को छोड़ के सारी चीज़ें प्रभावित होती हैं। आवृत्ति जिसमें आया है वह तो आंसर नहीं होगा, यानी कि आवृत्ति किसमें नहीं आया भैया, आवृत्ति तो सब में आया है। तो क्या प्रभावित होती हैं, एक मिनट हम प्रश्न देखते हैं, यह कहाँ से मिस्टेक हुआ है प्रश्न, एक मिनट साथी। साथियों आवृत्ति तो किसी में प्रभावित नहीं होता। आवृत्ति का मतलब कलर बनना। बताइए अगर कोई रेड कलर है, अगर वो किसी शीशे पे गिरती है तो क्या वह पीला हो जाएगी गिरने के बाद? नहीं ना, वो रेड ही ना दिखेगा हमको। तो याद रखेंगे दोस्तों आवृत्ति पे डिपेंड करता है कलर। तो यहाँ पर आप वेग कर लीजिए, वेग वेग कर लीजिए, और जहाँ जहाँ आवृत्ति आया है वह आंसर नहीं होगा आपका, आंसर होगा वेवलेंथ और वेग दोस्तों, यही दोनों प्रभावित होते हैं।
आवृत्ति कदापि प्रभावित नहीं होती है। एक प्रश्न हमने आगे लिया है दोस्तों, याद रखेंगे, आवृत्ति नहीं प्रभावित होती है। किसी भी रंग को, किसी भी रंग के प्रकाश को कहीं भी लड़ जाना, कहीं भी बिखर जाना, किसी भी माध्यम में गुजर जाना, कभी भी आवृत्ति नहीं प्रभावित होती। मात्र वेवलेंथ यानी तरंग दैर्ध्य और वेग प्रभावित होता है। अगले प्रश्न, जब लाल, नीले तथा हरे प्रकाश का पुंज एक स्थान पर पड़ता है तब प्रकाश का तरंग हो जाता है। दोस्तों हम आपको एक बेहतरीन तरीके से एक आइडिया देते हैं दोस्तों। एक आप इस तरह से प्रिज्म बनाइए, इस प्रकार से प्रिज्म बनाइए सभी बच्चे। देखिए आप कभी, आप आज के बाद कभी नहीं भूलेंगे। ऊपर लिखिए रेड, नीचे लिखिए ग्रीन, यहाँ पर इस कोने पे लिखिए ब्लू। दोस्तों यहाँ पर बीच में लिख लीजिए पीकॉक नीला, पीकॉक, पीकॉक नीला हम लिख देते हैं, पीकॉक ब्लू लिख देते हैं ना, इस तरह से। और बीच में लिख दीजिए वाइट, और यहाँ पर लिख दीजिए दोस्तों येलो, और यहाँ पे लिख दीजिए दोस्तों मैजेंटा, मैजेंटा लिख दिया हमने। अब याद रखेंगे साथियों, जब रेड, ग्रीन और ब्लू मिलते हैं तो हमेशा वाइट बनता है, इसका राइट आंसर तो वाइट हो जाएगा। लेकिन जब रेड और ग्रीन मिलते हैं तो येलो बनता है, जब रेड और ब्लू मिलते हैं तो मैजेंटा मिलता है, मिलता है दोस्तों। जब ग्रीन और ब्लू मिलते हैं तो हमेशा पीकॉक ब्लू मिलता है, यानी कि दोस्तों पीकॉक नीला मिलता है, जिसे स्यान भी बोलते हैं, स्यान, स्यान कलर भी बोला जाता है इसे। तो इतनी बातें आप याद रखेंगे कॉन्सेप्ट। जब यहाँ पर हरा, नीला और लाल, हरा, नीला, लाल तीनों मिलते हैं तो हमेशा और हमेशा सफ़ेद बनता है दोस्तों, याद रखेंगे, आपसे पूछा जाएगा। जब दोस्तों येलो और ब्लू मिलेगा ना तब भी सफ़ेद ही बनेगा। इस प्रकार से जब ग्रीन और मैजेंटा मिलेगा तब भी सफ़ेद बनेगा। तो दोस्तों इस क्रम को भी याद रखेंगे। बस यह चार्ट जो है ना इसको बना लीजिए आप लोग, सभी लोग बना लेंगे इस प्रिज्म को। ऊपर रेड लिखेंगे, यहाँ पे ग्रीन लिखेंगे और यहाँ पे ब्लू लिखेंगे। और ग्रीन और रेड मिलकर येलो बनाता है और रेड और ब्लू मिलकर मैजेंटा बनाता है, पीकॉक नीला बनाता है दोस्तों ग्रीन और ब्लू मिलके। चलिए नेक्स्ट, वायुमंडल में प्रकाश के विसरण का कारण है। वायुमंडल में जो प्रकाश फैलता है किस कारण से फैलता है भाई? धूलि कण के कारण दोस्तों। अगर वायुमंडल में धूल कण ना होते तो प्रकाश नहीं फैलता दोस्तों, इसको याद रखेंगे। जैसे घर में कहीं छिद्र है तो उसके माध्यम से जब प्रकाश की लाइट, जब सन की लाइट हमारे रूम या फिर घर में आती है तो आप देखते होंगे उस किरण में बहुत सारे धूल कीड़े हैं जो कि एक तरह से कंपन करते हुए वो संचरण करते हैं, जिस तरफ प्रकाश की लाइट जाती है उसी तरफ। तो आप देखते होंगे, इसको देखिएगा, ये धूली कर के कण के कारण ऐसा होता है। नेक्स्ट, मृग मरीचिका का उदाहरण है भाई साहब, हमने कल भी बताया था, आज उसका प्रश्न आ गया तो बताएंगे पूर्ण आंतरिक परावर्तन। पूर्ण आंतरिक परावर्तन वह घटना है जब कोई प्रकाश की किरणें सघन माध्यम से विरल माध्यम में आती है और सघन माध्यम में जो प्रकाश की किरणें आ रही हैं अगर इसको हम इतना बढ़ा दें कि वह उसी माध्यम में ऊपर चली जाए दोस्तों, इस प्रकार की घटना को हम क्या कहते हैं? पूर्ण आंतरिक परावर्तन। याद रखेंगे दोस्तों। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं।
दोस्तों एक क्रांतिक कोण भी है, क्रांतिक कोण का फार्मूला हम आपको बता देते हैं, C equal to sine ninety, C equal to one upon sine ninety होता है दोस्तों। इसको लिख लेंगे आप, यहाँ से प्रश्न बन सकता है, आपसे बोल देगा क्रांतिक कोण का मान बताइए नब्बे डिग्री पे, तो आपको बताना पड़ेगा। जब किसी दर्पण के, जब किसी दर्पण को यक्ष कोण से घुमाया जाता है तो परावर्तित किरणों, परावर्तित किरण का घूर्णन होगा साथियों। दोस्तों इसके लिए फार्मूला आता है, हमको एक और फार्मूला बताते हैं साथियों। जब बोल दिया जाता है आपके एंगल जो है दो शीशे को या फिर दो लेंस को या फिर दो शीशे को, तीन शीशे को, इस तरह बोल दे, दो शीशे को हम रख दिए हैं पैंतालीस डिग्री पर या फिर थीटा डिग्री पर, मान लीजिए कोई दो शीशा ग्लास रखा है, आपसे पूछ दिया जाएगा कितने प्रतिबिंब इसमें बनेंगे, तो आप बोलेंगे सर इसमें प्रतिबिंब जो बनेगा तीन सौ साठ बटे थीटा माइनस वन, इतने प्रतिबिंब बनेंगे इसमें। अब आपसे यहाँ पे उल्टा पूछा गया दोस्तों, कोण से घुमाया जाता है, यक्स कोण से घुमाया जाता है तो यक्स यहाँ पे आ जाएगा। अब एन निकालने के लिए आप क्या करेंगे साथी, एन प्लस वन हो जाएगा, एन प्लस वन बराबर तीन सौ साठ बटे थीटा, आपका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, दो यक्स हो जाएगा। क्या हो जाएगा, दो यक्स हो जाएगा। थीटा तीन सौ साठ है भाई, तीन सौ साठ और ये कटेगा तो क्या बचेगा, आप बताओ, खुद बताओ। कटेगा तो वन आएगा ना, वन आएगा ना भाई साहब, वन और इधर जाएगा तो दो यक्स आपका मिला जुला कर दोस्तों दो यक्स आएगा, यानी कि two x is right answer. जब आप किसी भी कोण को एक्स कोण से या किसी भी दर्पण को एक्स कोण से घुमाते हैं तो हमारा जो किरण घूमेगा दोस्तों, परावर्तित किरण जो घूमेगा वो टू एक्स से घूमेगा। जैसे अगर आप किसी ग्लास के सामने, किसी समतल दर्पण के सामने अगर यक्स स्पीड से दौड़ के आ रहे हैं तो शीशे में दो यक्स स्पीड से दौड़ते हुए दिखाई देंगे। अगर आप किसी, आपको किसी दर्पण में अपना पूरा का पूरा इमेज देखना है तो आपको दर्पण जो है अपने ऊंचाई का आधा लेना होगा। इस प्रकार से ऐसे प्रश्न बनते हैं, आप इसको दिमाग में रखिएगा। नेक्स्ट, इंद्रधनुष के रंगों का सही क्रम है। इंद्रधनुष के रंगों का वही है दोस्तों क्रम जो विभिग्योर का क्रम है। विभिग्योर का क्रम क्या है, V I G Y O R दोस्तों। हपी नाला करके होता है ना, बैगी, बैगी हपी नाला, आप इस तरह से भी हिंदी में याद कर सकते हैं। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, एक किलर कहाँ से चला गया, विबग्योर वाई, क्या छूट रहा है देखिए तो वी आई जी, अच्छा ब्लू छूट रहा है यहाँ पर ना, ब्लू यहाँ पे हो जाएगा, विबग्योर होता है। तो वी मतलब वायलेट मतलब कि बैगनी। देखिए यहाँ पे क्रम देखिए, नीला हरा बैगनी, पहला देखिए नीला हरा बैगनी, यह तो क्रम गलत है भैया, पहला काट दीजिए। बैगनी हरा नीला, बैगनी पहले है, फिर हरा है, हरा कहाँ पे नहीं, ये भी क्रम गलत है, नीला पहले आता है दोस्तों, नीला पहले आता है ग्रीन के, तो ये तो क्रम गलत दिया है। जब नीला पीला हरा, नीला मतलब नीला पीला हरा, ये भी गलत है दोस्तों। नीला हरा पीला, नीला हरा पीला, मतलब यह सही। देखिए यहाँ पे बी जी वाई, तो यह क्रम सही, यानी कि डी आपका राइट आंसर होगा साथियों। अगले प्रश्न पे चलते हैं।
जब दो समांतर, दो समानांतर दर्पणों के बीच कोई वस्तु रख दी जाती है तो बनने वाला प्रतिबिंब की संख्या होगी। दोस्तों इस प्रकार से आप सोच लीजिए, जब किसी नाई की दुकान पे आप बाल कटवाने जाते हैं या फिर खुद बाल काटते हैं, लड़कियां वगैरह तो खुद ही घर पे घर पे काटती हैं, सेटिंग वगैरह करती हैं, है ना, ब्यूटी पार्लर वगैरह में भी जाती होंगी तो वहाँ पे आप देखती होंगी जो समतल दर्पण है दोस्तों, अगर वो सीधे रखा गया है तो आप उसमें जितने नीचे झुक के देखेंगी उतने ही प्रतिबिंब दिखाई देंगे। तो इस प्रकार से उसमें अनंत प्रतिबिंब बनता है, आप इसे याद रखेंगे, अनंत प्रतिबिंब बनते हैं। आप कभी इसको प्रैक्टिकल करिएगा, लड़कियां अपने ब्यूटी पार्लर में करेंगी और लड़के नाई की दुकान पे कर लेंगे भाई साहब। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। दोपहर के बारह बजे किस दिशा में इंद्रधनुष दिखाई देता है? साथियों जब भी इंद्रधनुष बनता है तो याद रखिएगा, अगर इंद्रधनुष इधर बन रहा है तो मतलब सन जो है, सूरज जो है दोस्तों इसके विपरीत होंगे। इस चीज़ को याद रखिएगा, सूरज के विपरीत ही हमेशा इंद्रधनुष बनता है। अब जब हमारा इंद्रधनुष दिखाई देगा, जब बारह बज रहा है तो बारह बजे आपको पता है आपकी बिल्कुल ऊपर दोस्तों सन होते हैं। जब आपके ऊपर सूरज है तो इंद्रधनुष कहाँ बनेगा भाई? कहीं नहीं बनेगा, इंद्रधनुष दिखाई नहीं देगा, धरती पे थोड़े बनता है। याद रखेंगे दिखाई नहीं देगा, नहीं दिखाई देता है, साथ ही आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट, प्रकाश किरणों, प्रकाश विकिरणों की प्रकृति होती है। प्रकाश विकिरणों की प्रकृति कैसी होती है दोस्तों, हम आपको कल बताए थे। देखिए एक होता है ध्रु-, ध्रुवण होता है, जिसे पोलराइजेशन बोलते हैं, ध्रुवण होता है दोस्तों। एक होता है आपका व्यतिकरण होता है, एक होता है दोस्तों आपका व्यतिकरण के बाद एक होता है दोस्तों आपका, अ, तीव्रता, विवर्तन, विवर्तन बोलते हैं, विवर्तन, विवर्तन दोस्तों इस प्रकार से होते हैं। जो विवर्तन होता है दोस्तों, विवर्तन का मतलब जब कोई प्रकाश की किरण किसी माध्यम से टकराती है तो वह क्या करती है, दूसरा रास्ता पे टकराने के बाद रास्ते से मुड़ जाती है। अगर वो कण के रूप में चलती तो नहीं मुड़ती, वह तरंग के रूप में यहाँ पे चल रही, इस पे से मुड़ जाती है। ध्रुवण, ध्रुवण मतलब कि जब कोई लाइट आपकी आंख में पड़ती है, कोई पोलराइज, पोलराइज होता है लाइट, तो आपके आंख में चकाचौंध उत्पन्न करता है दोस्तों। यह किस कारण से होता है? ध्रुवण के कारण होता है। व्यतिकरण, व्यतिकरण का मतलब दोस्तों जब कोई पानी के सरफेस पर कोई तेल का आवरण पड़ जाता है तो तेल चमकने लगता है, उसमें सात करण, सात किरण दिखाई देने लगते हैं, इसे ही कहते हैं व्यतिकरण। तो याद रखेंगे ये चारों के चारों, तीनों के तीनों घटनाएं दोस्तों हमारे प्रकाश पे डिपेंड करते हैं, जो विवर्तन होता है और जो ध्रुवण होता है दोस्तों, इसमें हमारा केवल और केवल तरंग ही दिखते हैं, और हमारा व्यतिकरण में दोस्तों तरंग भी होते हैं और कण भी होते हैं। तो याद रखेंगे जो प्रकाश तरंगे तरंग और कण दोनों के रूप में चलते हैं उसे कहते हैं प्रकाश का द्वैती प्रकृति। दोस्तों याद रखेंगे तरंग एवं कण दोनों के समान प्रकाश किरणें चलती हैं। राइट आंसर सी होगा। नेक्स्ट, यानी कि प्रकाश तरंगे दोस्तों अनुद अनुप्रस्थ तरंगे और अनुदैर्ध्य तरंगे दोनों होती है, इस चीज़ को याद रखेंगे। और ध्वनि तरंगे जो होती हैं वह केवल और केवल अनुदैर्ध्य होती हैं। तीन रंग मूल रंग हैं, वह तीन रंग कौन हैं आपको पता होगा दोस्तों, प्राथमिक रंग बोला जाता है। प्राथमिक रंग में दोस्तों आ जाते हैं नीला, नीला, हरा और लाल, याद रखेंगे, जिससे कि हमारे टीवी जो कलरफुल टीवी वगैरह आते हैं, टेलीविजन्स वगैरह, उसमें भी यही तीनों कलर होते हैं जो कि अनेकों रंग में आके अनेक रंग बना देते हैं। पीला जहाँ पे उसको काट दीजिए, पीला यहाँ पर है, पीला यहाँ पर है और पीला यहाँ पर। राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, नीला, हरा, लाल हमारे प्राथमिक कलर हैं दोस्तों, इस चीज़ को याद रखेंगे। नेक्स्ट चलते हैं। खोज बत्ती, वही चीज़ हमने ऊपर बताया, सर्च लाइट इसे बोला जाता है। सर्च लाइट में क्या प्रयुक्त होता है साथियों, अभी हमने बताया अवतल दर्पण होता है, तो अवतल दर्पण यहाँ पे राइट हो जाएगा। खोज बत्ती यानी कि सर्च लाइट जो देखते होंगे मजदूर होते हैं, जो कि बहुत बड़े कर्मचारी होते हैं, वो लोग क्या करते हैं यहाँ पर अपने माथे पर, अपने सर पर दोस्तों एक लाइट बांध कर खदान वगैरह में जो लोहे की या फिर कह लीजिए कि जो हीरे की या फिर जो दोस्तों आपका कोयले की खदान होती है जहाँ से हीरे वगैरह निकाले जाते हैं, कोयला निकाले जाते हैं, वहाँ पर इस प्रकार के सर्च लाइट यूज होता है। जो मजदूर होते हैं, जो कर्मचारी होते हैं, वो अपने माथे पर इस प्रकार की लाइट बांध के जाते हैं, जिससे वह आसानी से किसी चीज़ को देख सकें दोस्तों बड़ा करके। तो अवतल दर्पण याद रखेंगे, अवतल दर्पण का इसमें यूज होता है साथियों, अवतल दर्पण का बहुत जगह यूज होता है, हमने बताया। अगला प्रश्न, जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो निम्न में से कौन सा एक अपरिवर्तित रहता है, बताइए। अभी तो हमने बताया भाई अपरिवर्तित, परिवर्तित पहले जान लीजिए, वेग परिवर्तित होगा और तरंग दैर्ध्य परिवर्तित होगा, यह दोनों तो हंड्रेड परसेंट परिवर्तित होंगे दोस्तों जब कोई प्रकाश की किरण किसी एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है। आपने देखा होगा जब कोई प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में आती है तो अभिलंब से दूर हट जाती है, अन्यथा वह अभिलंब के पास आ जाती है। अगर विरल से सघन में आती है तो अभिलंब के पास आएगी, अभिलंब की तरफ झुकेगी, अगर सघन से विरल में आएगी तो अभिलंब से दूर जाएगी। यह बातें हमने बताई थी। और इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों आवृत्ति। आवृत्ति अपरिवर्तित होता है और तरंग दैर्ध्य परिवर्तित होता है, वेग भी और तीव्रता भी, यह तीनों परिवर्तित होते हैं, लेकिन आवृत्ति अपरिवर्तित होता है। अब ऐसा थोड़े होता है, कोई प्रकाश की किरण, लाल प्रकाश की किरण है, अगर शीशे पे या फिर कहीं दीवार पे टकराती है तो टकराने के बाद वो नीला हो जाएगी, ऐसा नहीं होता है। तो यही जो कलर डिसाइड होता है तरंगों का, वह केवल और केवल आवृत्ति के कारण। याद रखेंगे आवृत्ति चेंज नहीं होती है, यह दिमाग में अपने रख लीजिए। नेक्स्ट प्रश्न, प्रकाश की गति किसके बीच से जाते हुए न्यूनतम होगी? अब आप बताओ, प्रकाश की गति सबसे तेज कब होती है? जब वो निर्वात में चलती है, तो निर्वात तो इसका राइट आंसर नहीं होगा। उसके बाद आप बताओ, जब ज़्यादा सघन माध्यम होगा तो प्रकाश की लाइट ज़्यादा धीमी चलेगी, तो इसमें सघन माध्यम कौन सा है? कांच है दोस्तों। कांच में प्रकाश की लाइट कितनी स्पीड से चलती है? तो बताएंगे दो गुणे दस के पावर आठ मीटर प्रति सेकंड से चलती है दोस्तों, दो गुणे दस के पावर आठ मीटर पर सेकंड से चलती है। अगर जल की बात करेंगे दोस्तों तो बता देंगे टू पॉइंट एट या फिर नाइन फाइव के आसपास इतनी स्पीड से चलती है। अगर वायु की बात करेंगे दोस्तों, वायु का मतलब निर्वात लगभग लगभग तीन गुणे दस के पावर आठ मीटर पर सेकंड के हिसाब से चलती है। नेक्स्ट, सूर्य से, सूर्य के प्रकाश को धरती की सतह पर पहुंचने में लगने वाला समय सेकंड में लगभग होगा। सेकंड में बताना है आपको, आपको पता होगा दोस्तों, आपने पढ़ा होगा eight minute, eight minute twenty second, कहीं कहीं एट मिनट सोलह सेकंड भी लिखा होगा, तो हम मान के चलते हैं यहाँ पे eight minute twenty second है। एट मिनट ट्वेंटी सेकंड का मतलब दोस्तों कि आठ, एक मिनट में कितने सेकंड होते हैं दोस्तों, साठ सेकंड होते हैं। तो छः से आप आठ का गुणा करेंगे, छः से बयालीस, छः अट्ठे अड़तालीस, यानी कि चार सौ अस्सी सेकंड और प्लस बीस सेकंड ऐड करेंगे दोस्तों तो पाँच सौ सेकंड आपका राइट आंसर होगा। इस तरह के प्रश्न आपके यूपी टेट में भी पूछे गए हैं, सुपर टेट में भी पूछे गए हैं और रेलवे SSC में तो पूछ ही लिया जाता है। UPSI वाले बिल्कुल सतर्क हो जाएंगे। जो बच्चे UPSI के फॉर्म भरे होंगे, जिनका बच-, जिन बच्चों का UP triple S C P E T का एग्जाम है, उनके लिए भी बेहतरीन तरीके से बिल्कुल यह फ़ायदा करने वाला है साथियों, आप लोग रिवीजन करके जाइएगा, बस रिवीजन कर लीजिए, जितने भी सेशन पढ़ाए गए हैं बेहतरीन तरीके से वहीं से प्रश्न आने वाले हैं। निम्नांकित ऊर्जा रूपांतरण में से किसके द्वारा प्रकाश संश्लेषण की क्रिया संपादित होती है? दोस्तों इसको डायरेक्ट आप याद रखेंगे, प्रकाश से रासायनिक ऊर्जा में, प्रकाश से रासायनिक ऊर्जा में, प्रकाश से रासायनिक ऊर्जा। जैसे विद्युत मोटर होता है, विद्युत मोटर का काम क्या होता है साथियों, वह इलेक्ट्रिक एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में चेंज करती है, याद रखेंगे दोस्तों। जिस प्रकार से आपका जनरेटर होता है, मैकेनिकल एनर्जी को दोस्तों इलेक्ट्रिकल एनर्जी में जनरेट करता है। जिस प्रकार से आपकी मोमबत्ती होती है, मोमबत्ती अगर पिघलता है दोस्तों तो वह क्या काम करता है दोस्तों, वह आपके कह लीजिए कि फिजिकली काम करता है ना। जैसे कि मोमबत्ती अगर जल रही है तो जलती हुई मोमबत्ती क्या काम करती है दोस्तों, रासायनिक ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में बदलती है। ये बात याद रखेंगे। नेक्स्ट, निम्न रंगों में विषम को पहचानिए। दोस्तों विषम को पहचानना है तो ये तो बहुत आसान है। हरा प्राथमिक कलर है, लाल भी है, नीला भी, लेकिन भूरा नहीं है दोस्तों। भूरा इन तीनों के मिश्रण से बनेगा, या फिर इन तीनों में से कोई दो या फिर कोई तीन के मिश्रण से भूरा बनता है। जैसे हमने बताया था अभी ना, लाल हरा नीला यही तो प्राथमिक होते हैं। लाल यहाँ पे रखे थे और हरा हमने ग्रीन यहाँ पे रखा था, ब्लू यहाँ पे रखा था, और ग्रीन और ब्लू को मिलाया था तो मेसान बना था, यानी पिकॉक नीला बना था। और रेड और ब्लू को मिलाया था दोस्तों तो क्या बना था यहाँ पे, क्या बना था, मेजेंटा बना था, मेजेंटा बना था साथियों। अगर हम रेड और ग्रीन को मिलाए थे तो पीला मिला था, पीला यानी कि येलो बना था, तो येलो तो राइट आंसर होगा नहीं। और अगर हम रेड ग्रीन और ब्लू तीनों को मिलाएंगे तो व्हाइट बना था यहाँ पर ना, इस प्रकार से आप याद कर लेंगे। नेक्स्ट लास्ट प्रश्न दोस्तों, एक रंगीन टेलीविज़न में तीन आधारभूत रंगों के मिश्रण से रंग बनते हैं। तो अभी तो बताया हमने दोस्तों, देखिए ऐसे ही प्रश्न घुमा घुमा के पूछे जाते हैं, आपको बिल्कुल चिंता नहीं करना है, आप बेहतरीन प्लेटफॉर्म पे दोस्तों, बस अपने साथियों को जोड़िए और रिवीजन पे ध्यान दीजिए। जो सेशन हो जाता है उसको दो से तीन बार आप रिवीजन करिए, भगाकर स्पीड पे दो पे करके दोस्तों। इस प्रकार से अगर देखेंगे तो आपका कोई भी प्रश्न कहीं से भी गलत नहीं होने वाला है। बहुत जल्द हम हिस्ट्री के भी और आपके जो बाल विकास है और इस पर भी बहुत जल्द सेशन लाने वाले हैं, बस आप अपनी संख्या बढ़ाइए। लाल हरा नीला दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए next question of the day दोस्तों, जो आपसे पूछा गया होमवर्क के तौर पे आप इसे बताएंगे दोस्तों, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में। धन्यवाद दोस्तों।